जुलसा देने वाली गर्मी ने सादुल शेहर के लोगों को परिश्वान कर दिया है बचने के लिए लाख जतन किये जो आ रहा है लेकिन सूरज की तपन से बच नहीं पा रहे है देखे रिपॉर्ट सडकों पर बहाया जा रहा ये पानी धर्ती की तपन को कम करने की कोशिश है क्योंकि सूरज आग बरसा रहा है सादुल शेहर में पारा 49 डिगरी पहुँच चुका है सडके सूनी हैं लोग घरों में दुपके हैं इनसानों के साथ साथ मंदिरों में भगवान को भी गर्मी से बचाने के लिए जतन किये जा रही है गर्मी की मार से बेजुबान भी परिशान है कहीं जानवर खुद गर्मी से बचने के लिए रास्ता ढूंड रहे हैं तो वही सादुल शेहर में पशू पालक ने फवारे लगा कर पशू को रहत पहुचाने की कोशिश की है मौसम विभाग का कहना है कि गर्मी के तेवर अभी ऐसे ही तीखे रहने वाले हैं वहीं प्रशासन ने भी रेड अलर्ट जारी किया है और स्वस्ति विभाग ने लोगों को एहतिहाद बरतने के लिए निर्देश जारी किये हैं आज तक मैंने इतना टेंपरेचर नहीं देखा जितना कि इस सीजन के इंदर हम लोग देख पा रहे हैं गर्मी अपने पूरे शवाब पर है सूरज का सितम ऐसा है कि हर नजर पेड़ों की छाया ढून रही है हर चहरा जुलसने से बचने की कोशिश कर रहा है घर से कदम बाहर निकालते ही हलक सुख जाता है प्रदेश में चन रही इसा हीट वेव से फिलहाल रहत मिलने की उमीद नहीं है जरूरत है इससे बचके रहने की कुल्दीब गोयल, जी मीडिया, सादुल शहर बिकालेर में भीशर गर्मी का प्रकोव जारी है इलाके में हाउस और रहस ज्यसे हालात हो गए है सुबह दस वजे के बाद से ही सरकोव पर सन्नाटा पसर जाता है यहां रेगिस्तानी इलाकों में तापमान 50 दिग्री की पार जा चुका है वहीं गर्मी के चलते अस्पतालों में मौसमी बीमारियों के मरीजूं की संक्या बढ़ती जा रही है चुरू, श्रिगंगा नेगर और बिकानेर में इस साल गर्मी ने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये है और बिकानेर समता रौनक ब्यास इस बीचों मरीज साथ लाइब जुड़े है रौनक गर्मी का प्रकोप लगातार देखने को मिल रहा है आज की क्या तस्फिर बिकानेर में तापमान कितना है क्या कुछ लोग उपाई करते हुए नजर आ रहे हैं गर्मी से बचने के लिए और प्रिशासन की ओर से क्या कुछ व्यवस्थाएं की जो आ रहे हैं रौनक जे बिल्कुल देखे लक्ष्मी में आपको बताऊं कि एक शब्द है यानि इस गर्मी ने पूरी तरह से लोगों को घरों में कैद कर दिया है घरों से बाहर निकलना लोगों का मुश्किल हो गया अगर मैं बात करूँ रेकिस्तान पूरी तरह से गर्मी की चपेट में तो गंगा नगर, हन्मानगर, चूरू और बिकानेर यानि पूरे संभाग में पारा जो है पचास के करीब और पार भी जा चुका है हालांकि गर्मी से बचने के लिए प्रशासन की तरफ से जगे जगे पानी के छिड़काव सड़कों पर किये जारे लेकिन वो इस बार नाकाफी नजर आ रहे है अभी मौझूद हूँ मैं जैसलमेर हाईवे पर आप देखिए बहुत कम आपको यहाँ पर वहाँ नजर आएंगे यह वो सड़क है जहां पर लोग जो है काफी संख्या में निकलते हैं लेकिन आज की जो आलम है वो कहिना कि यह तस्वीरे बया करती है कि लोग बहुत कम सड़कों पर निकले जो लोग मेरे साथ उन से बात करता है उसर घरमी बहुत है पाराच 28 से बार है विकानेर और कुरसंभाग की बात करें 50 के करीब पहुँच गया है क्या कहेंगे किस तरह से बचने की कोशिश कर रही और यहाँ पर आमजन बहुत प्रेशान है और यहाँ पर पारणी की बिलक और 48 लेटर पानी मिलना चाहिए आमजन को वो मिल रहा है कर आज इसका आदा भी नहीं मिल पा रहा है इससे आमजन बहुत परिशान है और परिशानी को ने कान और बीमारी इत्ती फैल रही के हद नहीं है आउसरेश जैसे आलात होगे घरों से निकलना मुश्किल होगे है किस तरह से बच रहे हैं आप लोग दिन बर ठंडी चीजों का अस्तमाल कर रहे है पूरे परदेश में गर्मी अपने चरम पर है हमारे 25 सहरों में जो रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है परंतु रेड अलर् को छोड़ कर कहीं पर भी अनुपालना होती दिखाई नहीं दे रही है और आम जन से मेरी अपील रहेगी कि आने वाले प्रयावन दिवस यानि परसो जो पांच जून है उस पर प्रतेक नागरिक को एक पेड लगा कर आगे से आगे बविशे के अंदर गर्मी से बचाओ का जो पर्मान इंटीलाज है वो किया जाना चाहिए। पहुच गया है सुबह जो शुरुवात है वो 38-40 डिग्री से हो रही है तो आप अनुमान लगाई है कि चार बचे सबसे ज़्यादा टेंपरेचर नोट होता है तो 50 डिग्री से करीब चला जाता है अगर बात की जाए मौसमे भाग की तो रेडलर जारी है लोगों का हाल बेह जा रहे हैं क्योंकि जाहिर कि मरीजों की संख्या भी बढ़ती हुई नजर आ रही है असे मौसम में क्या कुछ विवस्थाएं महां पर बढ़ती हुई नजर आ रहे हैं इस वाक्त जो बिल्कुल देखिए जिस तरह से लगातार मौसम बिगड रहा है और गर्मी का तेवर लगातार बढ़ता जा रहा है उसके चलते स्वास्त विभा के होश उड़ गए हैं स्वास्त विभा खुद ये सोचने में मजबूर है कि आखिर किस तरफ जो है वो ध्यान दिया जा देखा गया तो एक खास वार्ड जो है विशेश वार्ड वहाँ पर बनाया गयार ताकि लोगों को और जो मरीज है उनको परिशा नहीं ना हो लगातार मरीजों की संख्या बढ़ रही है लेकिन स्वास्त विभाग लगातार अलट कर रहा है कि जादे जादे पानी का इस्त तमाम जो एतियाद बरतने की जो बात है वो सामने निकल के आ रही है जील बहुत शुक्रियार उनक व्यास पूरी बाच्ची